नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि बिना किसी सामग्री के प्रचंड vashikaran हो सकता है? अगर नहीं तो आज मैं आपको बता दूं कि ये बात बिल्कुल सच है। ऐसा ही कुछ आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं, बिना सामग्री के प्रचंड vashikaran की विधि। दोस्तों, हमारी माताएं बहनें बार-बार हमसे ये गुजारिश करती हैं कि हम कोई ऐसी विधि बताएं जिसमें उन्हें किसी सामग्री की आवश्यकता ना हो, क्योंकि वो घर से बाहर जाकर ये सामग्रियां एकत्रित नहीं कर सकती, कुछ रखने के लिए बाहर नहीं जा सकती, किसी चीज़ को मिट्टी में नहीं दबा सकती। तो उनके लिए एक बहुत ही कारगर सिद्ध हो गई आज का उपाय, जो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपनी सभी परेशानियों से कैसे निजात पा सकते हैं। अगर आपका बेटा आपकी नहीं सुनता या घर में आर्थिक तंगी है, परिवार में कलह क्लेश इतने बढ़ गए हैं कि परिवार के बंटवारे की बात आ गई है, तो आप मात्र इस उपाय को करके अपने घर की हर समस्या समाप्त कर सकते हैं। अगर आपका प्रेमी आपसे दूर चला गया है या आपका पति किसी और दूसरी औरत के चक्कर में पड़कर अपने परिवार पर ध्यान नहीं देता, आपसे प्यार नहीं करता, तो आप ये विधि अपनाकर अपने घर को टूटने से बचा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, एक बात जो मैं आपको बता दूं वो ये कि बिना किसी सामग्री की ज़रूरत के ये बहुत प्रचंड विधि है, इसलिए सिर्फ ये देखने के लिए ये विधि सच है या झूठ, इसका प्रयोग ना करें, क्योंकि इसका असर इतना ज़्यादा है कि अगर एक बार ये विधि हो गई तो व्यक्ति ताउम्र के लिए आपका हो जाएगा। फिर आप उसे पीछा छुड़ाने के लिए कोई vashikaran ढूंढे। इसलिए मैं आपको पहले ही बता दूं कि सिर्फ ये देखने के लिए कि vashikaran सच्चा है या झूठा, vashikaran ना करें और किसी गलत मंशा से भी आप vashikaran ना करें। गलत इरादे गलत ही होते हैं, उनसे कोई बरकत नहीं आती, या किसी के लिए कुछ गलत सोचकर भी vashikaran की विधि को बिल्कुल ना अपनाएं। तो आइए आपको बताती हूं आपको कि आखिर बिना किसी सामग्री के vashikaran कैसे होगा। आपको सिर्फ इतना करना है कि मंगलवार के दिन सुबह नहा धोकर एक साफ स्थान पर बैठना है। ध्यान रहे कि कोई आपको देखे ना। फिर उस व्यक्ति का ध्यान करें जिसे आप वश में करना चाहते हैं। उस व्यक्ति का ध्यान इस हद तक करना है कि उसका चेहरा आपकी आंखों के सामने आ जाए। जब ऐसा हो जाए तो आपको हाथ जोड़कर एक मंत्र का 21 बार उच्चारण करना है और आसमान की तरफ देखकर 3 बार फूंक मारनी है। ऐसा लगातार आपको 3 मंगलवार करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि ये व्यक्ति पूरी तरह आपका हो गया है। अगर आपके ऑफिस का बॉस है तो आपके ऑफिस का बॉस खुद ही आपको प्रमोट करेगा, और अगर आपका प्रेमी है तो वो आपके प्यार में इस हद तक पागल हो जाएगा कि सिर्फ आपके साथ ही वक्त बिताना चाहेगा और आपकी परेशानियों को ख़त्म कर देगा। और हाँ, अगर आपको ये उपाय करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या इसके बारे में जानकारी लेनी हो, आप इसे खुद नहीं कर पा रहे हैं किसी भी कारण से, तो आप हमें कॉल करें। नंबर है plus nine one nine seven double nine zero seven three zero one seven. हमारा नंबर आपके स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। अभी के लिए दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए जय माता दी।